हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम चैप्टर Probability को ही कंटिन्यू रखेंगे और इसमें एग्जाम्पल नंबर थ्री करने जा रहे हैं। देखिए एग्जाम्पल नंबर थ्री में आपको क्या बोला गया है, NCERT बुक का क्वेश्चन है क्लास टेंथ का। इसका इंट्रोडक्शन मैं बता चुकी हूँ और कार्ड का कंसेप्ट भी बता चुकी हूँ और दो एग्जाम्पल हमने कर लिए। अब हम थर्ड एग्जाम्पल करने जा रहे हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्ड में suppose we throw a die once, अगर हम एक डाई को थ्रो करेंगे, ठीक है, एक डाई है उसको एक बार, वंस मतलब एक बार आपने थ्रो करना है। What is the probability of getting a number greater than four, तो क्या Probability होगी कि उस पर जो नंबर आए वो फोर से ग्रेटर आए। ग्रेटर देन फोर मीन्स फोर से आपके पास बड़ा नंबर आए। तो आपको पता है जैसे आपके पास एक डाइज होता है, ठीक है, ये आपके पास एक डाइज है, इस डाइज में आपके पास नंबर होते हैं one two three four five and six. Dice में आपके थ्री सिक्स नंबर्स होते हैं। अब आपको उसकी Probability बतानी है जो फोर से ग्रेटर हो। फोर से ग्रेटर आपके पास कौन कौन से नंबर होते हैं जो फोर से बड़े होंगे। फोर से बड़े आपके पास एक तो फाइव होगा और एक सिक्स होगा। तो कौन से नंबर बड़े होंगे फोर से? इस नंबर फोर से ग्रेटर हो, ग्रेटर हो तो एक फाइव होगा, एक नंबर आपका सिक्स होगा। तो यानी कि दो नंबर ऐसे हैं जो डाइस में फोर से बड़े होते हैं। अब सिक्स के बाद डाइस में नंबर सेवन नहीं होता, एट नहीं होता, बस सिक्स तक होते हैं। तो दो ही नंबर ऐसे हैं जो फोर से बड़े हो सकते हैं डाइस में, और डाइस को आपने एक ही बार थ्रो करना है। तो देखिए इसमें Probability कैसे निकलेगी। तो Probability इसकी जो हो जाएगी, आप पहले फॉर्मूला लिखेंगे। Probability में आपसे क्या पूछा गया है, number greater than, greater than four, चार से बड़ी आने की Probability पूछी। तो क्या फॉर्मूला होता है आपको पता है, पहले आप फॉर्मूला लिखेंगे, number of favourable outcomes, favourable outcomes upon total outcomes, total possible, all possible outcomes upon total outcomes, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो नंबर ऑफ फेवरेबल, फेवरेबल मतलब क्या पूछा गया, फोर से ग्रेटर। फोर से ग्रेटर आपके पास डाइस में सिर्फ दो नंबर है, फाइव एंड सिक्स। कितने नंबर है, टू नंबर। सिर्फ टू नंबर ऐसे है जो फोर से बड़े, फाइव एंड सिक्स। कितने नंबर है, टू नंबर। तो फेवर में कितने हैं आपके पास, टू। अपॉन टोटल आउटकम्स, यानी कि डाइस को अगर आप थ्रो कर रहे हैं, ये हम क्वेश्चन में आपसे पूछ रहे हैं कि फे, फे, आपके पास फोर से ग्रेटर आए, बट आपको पता नहीं है कि कोई भी नंबर आ सकता है, वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, फोर भी आ सकते हैं। तो टोटल चांस कितने हैं, टोटल आउटकम्स आपके पास सिक्स है। लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें सिर्फ फोर से ग्रेटर की Probability बतानी, तो ग्रेटर से फोर से ग्रेटर की आपके पास दो ही आपके चांस है, तो टू बाई सिक्स हो जाएगा। बताने उसको हम रिड्यूस करेंगे, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो वन बाई थ्री हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये हमसे इसका फर्स्ट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट था। अब इसमें सेकंड पार्ट में देखिए क्या पूछा गया है। सेकंड पार्ट आपको बुक में मैं दिखाती हूँ। देखिए सेकंड पार्ट में आपसे पूछा गया है what is the probability of getting a number less than और इक्वल टू फोर। क्या Probability होगी उस नंबर की जो मतलब आ, क्या Probability होगी गेटिंग अ नंबर की जो नंबर आए लेस देन और equal to four, less than हो फोर से और उसके इक्वल हो। तो एक जो आ, आपके पास डाइस होता है उसमें छः नंबर होता है, आपको पता है। अब आपसे बोला कि इस फोर से लेस देन हो, यानी कि इस फोर से लेस देन हो और इक्वल भी हो, तो वो कौन कौन से नंबर होंगे? एक तो वन नंबर होगा जो फोर से लेस है, टू नंबर भी फोर से लेस होता है, थ्री भी आपके पास फोर से लेस होता है, और साथ में इक्वल बोला है, इक्वल बोला है तो इट मीन्स फोर भी आपका इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि फोर फोर के इक्वल होता है। तो फोर से जो कम नंबर है, लेस जो नंबर है वो नंबर है ए वन टू और थ्री, और फोर के जो इक्वल है वो इटसेल्फ आपके पास फोर है। तो यानी कि टोटल कितनी हो गए फेवर में जो आउटकम्स आ सकते हैं, वन टू थ्री फोर, कितने आउटकम आ सकते हैं? फोर आउटकम्स आपके फेवरेबल हो गए। तो ऊपर आ जाएगा फोर अपॉन नीचे कितना हो जाएगा, चांस कितने हैं, टोटल आउटकम्स कितने हैं, सिक्स, फोर अपॉन सिक्स इसका आंसर है। तो आप इसको सिस्टमेटिक तरीके से लिखेंगे। आपसे बोला है जो आपके पास लेस सेकंड पार्ट हम कर रहे हैं, तो इसका सेकंड पार्ट हमने सपोज इस, इस इवेंट को हमने ई लिया था, सेकंड पार्ट के इवेंट को सपोज मैं एफ बोल देती हूँ, ठीक है, एफ इवेंट, यानी कि पहले वाले इवेंट के अकॉर्डिंग हमने जो क्वेश्चन था ग्रेटर देन फोर था, इसमें less than equal to four है, तो उसको मैं एक एफ इवेंट ले लेती हूँ, या आप पी ई भी लिख सकते हैं अगेन, लेकिन पी एफ लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा क्योंकि आपका फर्स्ट और टू पार्ट्स में क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपके पास एग्जाम्पल वही फॉर्मूला आप मैं रिपीट नहीं करूँगी, यहीं से आप फॉर्मूला देख लेंगे। Number of favourable outcomes, favour में कितने हैं, four upon total outcomes, total outcomes कितने हैं, सिक्स, तो ये हो जाएगा टू टू जा फोर एंड टू थ्री जा सिक्स, टू बाई थ्री। तो एग्जाम्पल नंबर थ्री कंप्लीट हो गया। अब हम करेंगे example number four. Example number four में देखिए आपको क्या बोला गया है। ये एग्जाम्पल नंबर फोर से पहले आप जो कार्ड का इंट्रोडक्शन है वो ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें मैंने कार्ड के रिगार्डिंग आपको सबको बताया है कि उसमें क्या क्या कुछ होता है, सब कुछ बता रखा है, और जिनको कार्ड की नॉलेज नहीं है वो भी उसको देख के ईजिली समझ सकते हैं इस क्वेश्चन को। One card is drawn from the well shuffled deck of the fifty two cards, calculate the probability that the card will be an ace. ठीक है, आपसे इसमें बोला है कि एक डेक ऑफ कार्ड है आपके पास, मतलब फिफ्टी टू कार्ड्स का एक पूरा आपका एक पूरा फिफ्टी टू कार्ड्स आपके पास है। आपको पता है कि जो कार्ड्स होते हैं कितने होते हैं टोटल, उसमें जितने होते हैं आपके पास वो फिफ्टी टू होते हैं उसमें। ठीक है, तो फिफ्टी टू कार्ड्स में से आपको फर्स्ट में पूछा है कि आपको Probability बनानी है इक्के, एस मतलब इक्का आने की, इक्का मतलब ए नंबर ए आने की, ठीक है, अल्फ़ाबेट ए, इसको हम इक्का बोलते हैं, ठीक है, और इंग्लिश में उसको एस बोलते हैं। तो आपको फर्स्ट पार्ट में ये बताना है। तो आपको मैंने इसका इंट्रोडक्शन में बताया था ये इंट्रोडक्शन हमने करा था और इसमें मैंने आपको बताया था कि 52 कार्ड्स में आपके पास डायमंड, हार्ट, क्लब और स्पेड, ये इसकी कैटेगरीज होती है चार, ठीक है। ये चार होती है। डायमंड और हार्ट रेड कलर में होते हैं, क्लब और स्पेड आपके ब्लैक कलर में होते हैं। ये मैंने इंट्रोडक्शन में बता रखा है अच्छे से। अब जो डायमंड होते हैं वो सारे रेड होते हैं, हार्ट भी आपके पूरे रेड कलर में होते हैं, क्लब आपके ब्लैक कलर में होते हैं, स्पेड आपके ब्लैक कलर में होते हैं। और डायमंड में आपके पास के, क्यू, जे, ए और टू से लेके टेन तक नंबर होते हैं। सेम यही चीज़ यहाँ पे भी होती है ना, यही सारे नंबर्स, और यहाँ पे भी क्लब में भी और स्पेड में भी। तो आपने देखा कि ये जो हमारा ए है, देखो आपका रेड में भी आया है और इस हार्ट के रेड में भी है, डायमंड के रेड में भी ए होता है, क्लब के रेड में भी आपके पास ए होता है, स्पेड के रेड में भी आपके पास ए होता है। तो यानी कि इस 52 कार्ड्स में आपके पास इक्का कितने बार आता है, एस कितने बार आता है, कितने बार आता है, one two three four, four times आता है। तो पहला वाला आंसर तो हमें ऐसे ही पता चल गया। तो जो Probability आएगी आपको पता है total number of cards, cards में टोटल नंबर ऑफ कार्ड कितने होते हैं, 52 होते हैं, ठीक है। तो आपके फेवरेबल कितने हैं, फेवरेबल यानी कि आपको ए, ए आने की Probability बतानी है। तो ए आपके पास 52 कार्ड्स में से जो आपके पास टोटल कितने ए होते हैं, फोर होते हैं, फोर इक्के होते हैं। तो फोर तो उसके फेवर में है कि कोई भी आ सकता है। आपको इक्का आने की Probability बतानी है तो इक्का आपके पास देखो डायमंड का भी हो सकता है, हार्ट का भी हो सकता है इक्का, क्लब का भी हो सकता है और स्पेड का भी हो सकता है, किसी का भी इक्का निकल सकता है। लेकिन इक्के इन सब के कितने होते हैं, एक एक होते हैं इनमें, तो टोटल कितने हो गए, वन टू थ्री फोर। तो फेवर में फोर हो गए और टोटल कितने कार्ड्स हैं, fifty two. Fifty two cards में हम नहीं जानते कि क्या हमारे हाथ में आएगा, क्योंकि हमने जो कार्ड उठाना है वो fifty two card, deck of fifty two card में से उठाना है। 52 के पूरे जो गड, आपकी गड्डी होती है ताश की, उसमें से उठाना है। तो उसमें से जो आपका कोई भी कार्ड आ सकता है, यानी कि उसकी टोटल पॉसिबल टोटल आउटकम कितने हैं, 52, लेकिन फेवरेबल कितने हैं जो पूछा गया है क्वेश्चन में कि इक्के के आने की बताने, तो इक्का कितने बार आ सकता है आपके 52 कार्ड्स में, चार बार, तो फोर पॉइंट फिफ्टी टू, उसको कैंसिल आउट कर देंगे तो वन अपॉन थर्टीन आंसर। यहाँ पे आप फॉर्मूला लिखेंगे, जो कि मैं फॉर्मूला मैंने यहाँ पे नहीं लिखा क्योंकि एक बार मैं यहाँ पे लिख चुकी हूँ, इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम ये वाला क्वेश्चन भी कर रहे हैं। ये आपके पास फर्स्ट पार्ट है, देन हम करेंगे सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में आपको बोला गया है नॉट बी एन एस, मतलब आपके पास इक्का ना आने की Probability. अब तुम्हें पता है कि कोई एक इवेंट जब होता है, एक इवेंट के होने और उसके ना होने दोनों का जो सम होता है वो किसके इक्वल होता है, वन। ये मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया था कि कोई एक इवेंट अगर हो रहा है और एक इवेंट मतलब उसके ना होने का सम वन होता है। सपोज एक कॉइन में आपका हेड आने और उसके ना आने की, आपको पता है कि जब हेड आएगा तो हेड आएगा, जब हेड नहीं आएगा तो क्या आता है, टेल आता है। तो उसके होने और ना होने का सम वन होता है, ये आपको मैंने इंट्रोडक्शन में बताया है। तो अब इसमें नॉट बी एन एस बोला हुआ है कि इक्का ना आने की, तो आपके पास आपको पता है कि इक्का ना आने की बात करिए तो यानी कि एक 52 कार्ड्स के डेक ऑफ 52 कार्ड्स में अगर इक्का ना आए तो आपको पता है 52 कार्ड्स में इक्के होते कितने हैं, फोर होते हैं। ए कितने होते हैं, फोर होते हैं। तो आप 52 में से फोर को माइनस कर देंगे, एस कितने होते हैं, फोर होते हैं। तो 52 में से अगर हम फोर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 48। क्योंकि हमें नॉट भी बोला है इसमें, नॉट भी का मतलब होता है वो चीज़ नहीं होनी है। अब वो चीज़ नहीं होनी है तो 52 में से फोर ए को आप रिमूव कर दीजिए, फोर को हम रिमूव कर देंगे तो आ जाएगा 48। तो Probability कितनी हो जाएगी, Probability इक्वल्स टू हो जाएगी। यहाँ पे इस इवेंट को आप एफ से भी डिनोट कर सकते हैं, मैंने आपको बताया है इससे कि दो पार्ट में अगर क्वेश्चन आपको गिवन है तो आप इवेंट को चेंज करते जाएंगे। यहाँ पे पी ई लिखा है, आप पी एफ लिख देगा, नेक्स्ट में आप कुछ और भी ले सकते हैं। तो पी एफ इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, आपका फॉर्मूला वही लगेगा जो हमेशा से लगता है, यही number of favourable outcomes upon total outcomes. तो फेवर में कितने हैं, इक्का ना आए वो फोर्टी एट है, एस ना आने के, अपॉन टोटल कितने हैं फिफ्टी टू। तो इसको हम रिड्यूस कर देते हैं तो ये हो जाएगा आपके पास, ये किससे कैंसिल होगा आपके पास, फोर से, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, एंड ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व। फोर को फिफ्टी टू से डिवाइड करेगा थर्टीन टाइम जाता है, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन हमारा आंसर हो गया। तो हमने देखा कि बहुत इजीली हमने इसको, हमने इस क्वेश्चन को बताया कि किसी यहाँ पे आपके पास ये एस के आने के चांस थे ऊपर वाले में फर्स्ट पार्ट में, ठीक है, और सेकंड पार्ट में आपके एस ना आने के चांस थे। तो आपने इस तरीके से करा। बाकी आप इसको इस फॉर्मूले से भी कर सकते हैं कि किसी के होने और ना होने की Probability, आपको पता है कि होने और ना होने की Probability में आप कैसे कर सकते हो। जैसे आपको पता है कि अगर इक्का आ रहा है तो वो कितना आपके पास अपने अपने होने की Probability कितनी निकाली थी, वन अपॉन थर्टीन निकाली थी ना, पी ई कितना निकला था आपके पास वन अपॉन थर्टीन, प्लस अगर इक्का ना आए उसके ना होने की Probability को आप एज एज इट इज़ रखेंगे इक्वल्स टू वन। तो ये ना होने की Probability आपको अगर निकालनी है तो आप क्या करेंगे, इस वन अपॉन थर्टी को राइट हैंड साइड ले जा लेंगे, देन इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास ट्वेल्व अपॉन थर्टीन ही आंसर आ जाएगा। तो आपको, आप इसको डायरेक्ट फॉर्मूले से भी कर सकते हैं इस तरीके से, या आप ऐसे समझ के भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एक आपके पास बैग होता है ना, बैग में आपकी कुछ बॉल, जैसे सपोज तीन बॉल रेड है आपके पास और तीन बॉल ब्लैक है, ये रेड है और ये वाली ब्लैक है। अब मैंने बोला कि इसमें ऐसा आप Probability निकालिए कि बॉल रेड आए, तो रेड आने के चांस तो थ्री है टोटल, है ना, वन टू थ्री बॉल रेड है, मैंने बोला तीन बॉल रेड है, तीन रेड है और ब्लैक भी तीन है आपके पास। तो बॉल तीन जब आप निकाल रहे हो तो थ्री तो उसके आने की है, अपॉन टोटल कितने हैं सिक्स, तो थ्री बाई सिक्स, तो कितना हो जाता है थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा वन बाई टू। अब मैं आपसे सेकंड पार्ट में ये पूछ लूँ कि बॉल रेड ना हो, रेड ना आए, तो डेफिनेटली रेड नहीं आएगी तो ब्लैक ही तो आएगी, और ब्लैक कितनी है इसमें सिक्स में से रेड आपकी तीन चलेगी तो बची तीन ब्लैक ना, तो ब्लैक कितनी हो जाएगी थ्री बाई सिक्स। तो ये आपके ना आने की, रेड के ना आने की चांस यानी कि ब्लैक आने के चांस। तो सेम थिंग इक्का आने की चांस और इक्का ना आने की चांस, तो ये वही चीज़ यहाँ पे करवाई है। और बाकी आप इसको डायरेक्ट इस फॉर्मूले से भी कर सकते हो कि अगर आपकी होने की Probability निकल गई है तो उसको वन से माइनस कर दीजिए तो उसके ना होने की Probability निकल जाती है। ठीक है, तो क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर हमारा ये कंप्लीट हुआ है फोर। अब हम करेंगे एग्जाम्पल नंबर फाइव। देखिए एग्जाम्पल नंबर फाइव में क्या बोला गया आपके पास, टू प्लेयर्स है संगीता एंड रेशमा, ठीक है, प्ले अ टेनिस मैच, बहुत ईजी है ये, थोड़ा सा इसको समझना है बस। वो टेनिस मैच खेलते हैं। It is known that the probability of Sangeeta winning the match, मतलब संगीता की जीतने की जो Probability है मैच की वो कितनी है, जीरो पॉइंट सिक्स टू, ठीक है, जीरो पॉइंट सिक्स टू डेसिमल में गिवन है। बहुत से पहले के जो क्वेश्चंस में हम, हम परसेंटेज में देखते थे। What is the probability of the Reshma winning the match, आपको बतानी है कि रेशमा के जीतने की Probability क्या होगी और आपको गिवन क्या है, संगीता की जीतने की Probability गिवन है। अब देखिए दो प्लेयर अगर किसी मैच को खेल रहे हैं, ठीक है, ये आपके पास टेनिस मैच वो खेल रहे हैं, एक खेल रही है रेशमा, रेशमा को हम आर से डिनोट कर रही है संगीता। संगीता और रेशमा अगर किसी मैच को खेल रहे हैं तो डेफिनेटली कोई एक ही विनर होगा, दोनों तो नहीं हो सकते, दोनों में से एक ही होगा। अब इसमें एक के होने की, मतलब एक के विन होने के चांस आपको कितना दे रखा संगीता के, जो संगीता को हम ऐसे उसकी Probability ऑफ संगीता, संगीता के विनिंग होने के कितनी Probability है, जीरो पॉइंट सिक्स टू, ठीक है। तो आपको मैंने एक रिलेशन बताया था कि किसी भी इवेंट के होने और ना होने का जो सम होता है वो कितना होता है, वन होता है। तो यहाँ पे ई की जगह मैं पी एस कर दूँ, यानी कि संगीता के जीतने और उसके ना जीतने की Probability भी कितनी हो जाएगी, यहाँ पे एस करना, सॉरी, ठीक है, संगीता के जीतने और उसके ना जीतने की Probability भी तो वन होगी। अगर हम इसको फॉर्मूला वाइज करें तो देखो, अगर संगीता हारती है, ना जीतना मतलब यहाँ पे संगीता क्या कर रही है, यहाँ पे संगीता को हम लूजर दिखा रहे हैं, यहाँ पे संगीता आपकी क्या कर रही है, जीत रही है। तो यहाँ पे संगीता की ये हारने की है, ठीक है, अगर वो हारती है, हारने की Probability है, Probability और ये जीतने की, तो होने और ना होने, जीतने और हारने, यानी कि जीतने की और ना जीतने की, दोनों का सम किसके इक्वल होगा, वन के। तो अगर संगीता हार जाती है तो दो प्लेयर है, दो प्लेयर में से अगर ये संगीता हार जाती है तो जीतेगी कौन, रेशमा जीतेगी ना।
रेशमा जो है आपकी जीत जाएगी। अगर संगीता हारती है तो रेशमा आपकी जीत हो, जीत जाएगी। तो मैं क्यों ना यहाँ से ये निकाल दूँ कि जो संगीता हारी है वो निकाल देते हैं। तो पहले हम संगीता की जीतने की निकालते हैं, उसको हम माइनस कर देंगे इस वन से, तो संगीता के हारने की आ जाएगी। संगीता हार जाएगी तो रेशमा की जीतने की आ जाएगी। तो हम यहाँ पे इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, ये जो संगीता हारी है इसको हम पी आर से डिनोट कर ले, कोई प्रॉब्लम है अगर मैं इसको रेशमा लिख दूँ? संगीता के हारने को मैं रेशमा लिख सकती हूँ ना, क्योंकि संगीता हारेगी तो रेशमा जीतेगी, संगीता की हार से रेशमा की जीत होगी। तो इस एस जो मैंने ऊपर बार लगाया इसकी जगह मैं पी आर लिख दूंगी रेशमा। तो आप यहाँ पे आपको पता है संगीता जो जीत रही है उसकी Probability आपको ऑलरेडी गिवन है, निकालनी नहीं, आपको दे रखी है जीरो पॉइंट सिक्स टू। तो यहाँ पे रेशमा की निकालनी है, तो रेशमा की यहाँ से ईजिली निकल जाएगी। तो आपका पी आर कितना निकलेगा, वन, ये आपका माइनस में चले जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स टू। तो आप वन में से जीरो पॉइंट सिक्स टू को माइनस कर दीजिए, टेन में से टू माइनस हुआ एट, देन यहाँ रहा नाइन, नाइन में सिक्स माइनस हुआ थ्री, देन यहाँ ज़ीरो। तो आपके पास जीरो पॉइंट थ्री एट ये किसकी आ गई, रेशमा के जीतने की Probability. ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत इजी था, आप उसको डायरेक्ट इस फॉर्मूले से कर सकते हैं। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि यहाँ पे संगीता की हारने की जगह मैंने इसको एस बार की जगह आर लिख दिया। ठीक है, तो आई होप आपको example three four and five समझ में आए होंगे। वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं और वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको Probability की सारी वीडियोस, इस पूरी चैप्टर की वीडियोस मिलती रहेंगी। और इंट्रोडक्शन एंड जो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कार्ड वाला इंट्रोडक्शन एंड जो मैंने इनिशियली पहला वीडियो इसका बनाया है वो आप देख सकते हो। और पूरे इस चैप्टर को पढ़ने के लिए आप लोग अच्छे से समझने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाके सारे क्वेश्चंस को कर सकते हैं। Thank you and thanks for watching.